नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो van daroga यानी कि फॉरेस्टर का रिजल्ट आयोग ने 8 जनवरी 2022 को जारी कर दिया है। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा सवाल इस मेरिट लिस्ट पर उठ रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो कमेंट आ रहे हैं वो इस बारे में आ रहे हैं कि हम अपना Raw marks कैसे चेक करें, नॉर्मलाइज मार्क्स कैसे चेक करें, और जो 332 क्वेश्चन डिलीट हुए हैं तो उन 332 में से हमारी शिफ्ट में कितने क्वेश्चन डिलीट हुए, हमें कितने मार्क्स मिले हैं। तो ये सब जानना चाहते हैं कि एक्चुअल में हमारे नंबर कितने आ रहे हैं, तो पूरा स्कोर देखना चाहते हैं अपनी रिजल्ट का, ठीक है। और ये कमेंट्स ज़्यादा उनके आ रहे हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है, उनको जानना है कि हमारा टोटल स्कोर आखिरकार कितना बन रहा है। तो इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। देखिए, ये यूके ट्रिपल सी का रिजल्ट का पोर्टल है। जब भी कोई ऑफलाइन और ऑनलाइन एग्जाम होता है उसके बाद आप अपनी ओ एम आर सीट यहाँ पर देख सकते हैं और अपने ऑनलाइन एग्जामिनेशन के Total Result का रिपोर्ट कार्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन अभी तक जो है यहाँ पर आयोग ने van daroga का अपलोड नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पर पुराने आप देख सकते हैं, लेकिन van daroga के बारे में आयोग ने बताया कि यहाँ पर कब अपडेट किया जाएगा आयोग की वेबसाइट पर पूरे टोटल मार्क्स को, जिसमें आप Raw marks, नॉर्मलाइज मार्क्स और अपना टोटल स्कोर देख सकते हैं। सभी कैंडिडेट जिन्होंने इसका एग्जाम दिया था van daroga का। तो देखिए, यूके ट्रिपल एस ने मेल के थ्रू ये बताया है कि आप कब से देख पाओगे। तो यहाँ पर किसी कैंडिडेट ने जो है मेल किया था आयोग को कि हम अपना नॉर्मलाइज मार्क्स कब से देख पाएंगे, कैसे देख पाएंगे। तो इसी के संबंध में आयोग ने यहाँ पर रिप्लाई किया है 9 जनवरी 2022 को। यहाँ पर लिखा देखिए, आप वेबसाइट के माध्यम से लगभग 5 दिनों में अपने वास्तविक अंक, आपका उत्तर मतलब कि चूज आंसर और संशोधित उत्तर कुंजी यानी कि जो हटाए गए प्रश्न है 332, ये आपको मिल जाएगी, ठीक है। कितने दिनों के भीतर? 5 दिनों के भीतर। उसके बाद आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं अगर आपको कुछ ऑब्जेक्शन लगता है, क्योंकि बात तो यही थी कि हम ऑब्जेक्शन करें तो करें कैसे, ठीक है। हमें पता ही नहीं हमारा टोटल स्कोर कितना बन रहा है, नॉर्मलाइज होने के बाद कितने हमें अंक मिले हैं। उनको तो पता चल गया होगा जिनका मेरिट लिस्ट में नाम है, क्योंकि Raw marks जो है आपका जब answer key आती है उसके बाद आपको पता चल जाता है। लेकिन क्वेश्चन डिलीट भी हुए हैं, नॉर्मलाइज मार्क्स भी बढ़े हैं, तो कितना बड़ा है ये पता नहीं चल रहा था, ये कंफ्यूजन था, ठीक है। तो जिन कैंडिडेट का नाम नहीं है मेरिट लिस्ट में, वो कुछ दिनों के बाद आपको आयोग की वेबसाइट पर जो है ये लिंक एक्टिवेट आपको दिख जाएगा कि वहां से आप जो है अपनी आईडी लॉगिन करके चेक कर पाओगे कि कितने आपके मार्क्स एक्चुअल में बन रहे हैं, कितना Raw marks है, कितने आपके normalization के बाद अंक बढ़े हैं या घटे हैं, और डिलीट हुए क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में कितने थे, कितने आपके मार्क्स इसके कारण बढ़े हैं, ठीक है। तो टोटल आप अपना डिटेल देख पाओगे। हालांकि आयोग को जो है जिस दिन मेरिट लिस्ट आती है उसी दिन एक्टिवेट करना चाहिए था, या उसी मेरिट लिस्ट में नॉर्मलाइज मार्क्स, डिलीट क्वेश्चनों के कितने मार्क्स बढ़े, वो पूरा डिटेल उसमें देना चाहिए था, ठीक है। तो कंफ्यूजन उतना नहीं होता। हालांकि ये भर्ती देखिए काफी ज्यादा विवादों में घिर चुकी है, और जिन कैंडिडेट को अपना स्कोर देखना है तो 4-5 दिन वेट कर लीजिए, उसके बाद आपको आयोग अपलोड कर देगा अपनी वेबसाइट पर, ठीक है। हम आपको अपडेट करा देंगे। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.